हेलो एंड welcome, नमस्कार। NewsClick में आपको स्वागत कर रहा हूं। आज मेरा साथ बहरमपुर का सांसद अधीर रंजन चौधरी, जो Congress पार्टी में Congress पार्टी का नेता है लोकसभा में, उनके साथ हूं। उनके घर पे साउथ एवेन्यू लेन में बैठा हूं। अधीर जी, आने वाले विधानसभा चुनाव में जो पश्चिम बंगाल में आने वाले हैं, हम देखते हैं किस तरह से आज भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रहा है। Congress पार्टी और वाम दल का एक गठबंधन है, मगर हम देख रहे हैं कि आपका पार्टी और वाम दल तृणमूल Congress जो सत्ते में है, अभी दस साल होने वाले हैं सत्ते में है, उनके उनका भी विरोध कर रहे हैं। तो इस तरह से जो BJP भारतीय जनता पार्टी बनाम जो वोट है वो भाग हो जाएगा और इसके फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। आपका क्या राय है?
देखिए, Bengal का जो पॉलिटिकल डायनामिक्स है, उनका जो Bengal का जो जो राजनीतिक समीकरण है वो कुछ अलग किस्म के है। वजह क्या है कि Bengal में सत्तारूढ़ पार्टी है TMC, विपक्ष पार्टी में जैसे Congress है, जैसे वामपंथी दलों हैं, उस तरह का कि Bengal की विपक्ष पार्टी में एक पार्टी BJP भी है। और Bengal में पिछले दस सालों से सत्तारूढ़ TMC पार्टी की हिंसा, दहशतगर्द, अत्याचार हम जैसे Congress पार्टी के आम जो वर्कर है, जो आम कार्यकर्ता है, वामपंथी दलों की जो आम कार्यकर्ता है, खासकर गोटा सारे पार्टी, सबको ये झेलना पड़ा। पिछले दस सालों से सत्तारूढ़ TMC पार्टी की अत्याचार और दहशतगर्द की शिकार बनते हुए सारे विपक्ष दलों ने, जिस विपक्ष दलों ने पहले Bengal में धर्मनिरपेक्ष जमीन की एक बड़ा हिस्सा अपने जेब में अपने पास रखा था, वो धर्मनिरपेक्ष जमीन घिसटते गए, क्योंकि हमें Bengal में राजनीति करने का मौका नहीं दिया गया।
जैसे कि मोदी जी हिंदुस्तान को Congress मुक्त कराना चाहते हैं, वैसा हमारे Bengal के सत्तारूढ़ पार्टी TMC और उनकी नेत्री Mamta Banerjee वो खुद चाहती थी कि Bengal Congress मुक्त बन जाए, Bengal विपक्ष मुक्त बन जाए। तो किसी अगर पार्टी सत्ता में रहते हुए अगर इस तरह की सोचे कि हमें विपक्ष मुक्त बनाना है, तो विपक्ष मुक्त बनाने के लिए क्या करना पड़ता? अत्याचार, दहशतगर्द, इधर सी बी आई उधर सी I D, ये हमारे खिलाफ चलते आए हैं। इसके चलते परिणाम क्या हुआ? परिणाम हुआ वहां हम कमजोर होते गए हैं। जब धर्म निरपेक्ष जमीन घिसक घिसकते जा रहे हैं जा रहे थे, तो सारे अत्याचार हमारे खिलाफ हो रहे थे। BJP पार्टी चुप्पी साधे Bengal में अपना पैर जमाने का सारे प्रयास जब करते थे, सत्तारूढ़ TMC पार्टी उनके बारे में कुछ नहीं सोचे थे। सारे उनका ध्यान Congress और वामपंथी दलों को तबाह करने के लिए।
अधीर जी, आप जिस तरह से बात कर रहे हैं ना, सबसे खुश है भारतीय जनता पार्टी, अमित शाह जी, हमारे देश का जो गृह मंत्री, कैलाश विजयवर्गीय, अमित मालविया, क्योंकि देख रहे कि हमारे BJP के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ सारे राजनीतिक दल एक दूसरे को दुश्मन मानते हैं। मैं मान लिया कि Congress और वाम दल का एक गठबंधन, और ये भी उन लोग कह रहे एक सुविधावादी गठबंधन है। आपको याद है, आप एक समय आप विधायक नहीं बन पाया क्योंकि तीन सौ सी पी एम का कार्डर आपको रोक दिया था। आप ये इतिहास आपको याद है, सी पी एम कैसा बोला कि सिद्धार्थ शंकर राय के हमारे कार्डर को कैसे हत्या किया। तो पुराने दुश्मन आज दोस्त बन गया, क्योंकि आपके सामने कौन बड़ा शत्रु है, यही सवाल। भारतीय जनता पार्टी जिसको आप कहते हैं सांप्रदायिक शक्ति है, या Mamta Banerjee या, या हाँ, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव में आपका पश्चिम Bengal में बयालीस लोकसभा आसन है, इसमें अठारह इनको मिल गया भारतीय जनता पार्टी के, मैक्सिमम, इतना ऊपर कभी नहीं पड़ा।
दोनों दोनों दुश्मन है हमारे लिए। हाँ, मैं बताते हूं आपको,
आज अमित शाह कह रहे हैं उनके पास पैसा है, उनके पास बल है, और भी आगे बढ़ जाएंगे।
ठीक है, बताएं। बात यह है कि Bengal में आपको शुरुआती तौर पे मैंने क्या कहा कि पिछले दस सालों से सारे अत्याचार हमें झेलना को पड़ा। सारे अत्याचार झेलने के बाद आपकी कहने के मुताबिक अब BJP को संभालने के लिए जो हमसे अत्याचार किया, सारे अत्याचारी को पास हमें जाके यह कहना पड़ेगा, ये गुहार लगाना पड़ेगा कि भाई तुम जितना अत्याचार किया सही है, लेकिन BJP को रोकने के लिए मैं आपको सहारा देने के लिए तैयार है। अगर ये सहारा, ये मदद आप चाहे बिना, आप हमारे कोई मदद चाहे बिना, मैं अत्याचार झेलने के बावजूद मैं आपके पक्ष रहना चाहते हैं, क्योंकि BJP आगे आ रहे हैं। तो आप क्या यही हमारा कर्तव्य निभाने के लिए अब हमें सलाह दे रहे हैं? सबसे पहला मेरा भी सवाल यह है, BJP जरूर हमारे दुश्मन है, नेशनल लेवल पे BJP हमारा दुश्मन है। दुश्मन ही इस तरह इस ढंग से हम नहीं कहते, हम प्रतिपक्ष कहते हैं। हम जो राजनीति करते हैं ये दुश्मन, ये कड़ी शब्द होते हैं, मैं प्रतिपक्ष कहते हैं। सबसे बड़ा विरोध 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 हम BJP पार्टी के खिलाफ आज से नहीं बल्कि सदियों से कर रहे हैं। सदियों से BJP पार्टी के खिलाफ और उनकी पुरखों के खिलाफ ये संघर्ष जारी रखते हुए हमें महात्मा गांधी जी को खोना पड़ी। तो ये नई संघर्ष नहीं है BJP पार्टी और सांप्रदायिक पार्टी के सांप्रदायिक ताकत के खिलाफ, ये हमारे कोई नया संघर्ष नहीं है, ये हमारे पुराने संघर्ष है, वो संघर्ष जारी है और चलते रहेगी। लेकिन मैंने शुरुआती तौर पर आपको कहा कि Bengal के सियासी समीकरण अलग है, क्योंकि वहां हम अत्याचारी, वहां हमें अत्याचार किया गया, वहां BJP के खिलाफ कोई अत्याचार नहीं हुई। BJP के साथ अभी हाल में दो चार टकराव आप देखते हैं, लेकिन Bengal में यह Mamta Banerjee BJP पार्टी के साथ सियासी गठबंधन करते हुए सियासी गठबंधन करते हुए चुनावी गठबंधन करते हुए Bengal में BJP पार्टी को न्योता देकर रेड कारपेट बिछाकर Bengal में इनको शरण दिया था। सर, Bengal में शरण दी थी कौन?
इसका मतलब
BJP पार्टी को Mamta Banerjee ने।
अधीर जी, आप जैसा कह रहे हैं, हमें तो लग रहा है आने वाले विधानसभा चुनाव में इनका आसान हो गया काम।
नहीं होगा,
एक मिनट जी, एक मिनट। हम मान लिया ममता जी अटल बिहारी वाजपेयी जी का सरकार में मंत्री थे, रेल मंत्री थे, हम सब मानते हैं, मगर वही पुराने दुश्मन आज नहीं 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 एक मिनट, आज आपका आपके साथ तो दोस्ती हो जाता है, Congress के साथ आपका जैसे दोस्ती हो गया, अच्छा सॉरी CPI(M) के साथ, वाम वाम दल के साथ।
कोई दुश्मन नहीं। अभी तो चल रहे हैं हमारे खिलाफ CPI(M) के साथ।
मेरा कहना और कुछ है, जब आपके सामने एक बहुत बड़ा संघर्ष आगे है, आप गांधी जी के नाम किया, हम और भी पीछे चले जाते हैं, दूसरी जो विश्व युद्ध है कैसे खत्म हुआ, तीन व्यक्ति जिसका विचारधारा अलग था, स्टालिन, चर्चिल रूजवेल्ट इकट्ठा हुआ था या, याल्टा में, जब Bengal का अकाल चल रहे थे, दूसरे विश्व युद्ध चल रहे, नहीं तो दूसरे विश्व युद्ध खत्म नहीं होता, हे, हे, हिटलर का पतन नहीं होता, मुसोलिनी हिटलर तोजो का पतन।
हाँ समझ गया, हाँ हाँ हाँ। हाँ, जब जब ये
तो एक एक समय जैसे महाराष्ट्र में भी हम देखें, आपका एक गठबंधन होना चाहिए जो आपके सामने जो सबसे बड़ा संघर्ष कौन है आपके सामने, मैं शत्रु नहीं बोलूंगा, जिसका विरोध आपका करना बहुत ज्यादा जरूरी है। छोटे एक राक्षस है, एक बड़ा राक्षस है। अगर छोटे राक्षस बोल रहे हैं कि आपके साथ हमें बड़ा राक्षस को लड़ाई करने के लिए, संघर्ष करने के लिए, आप उनके साथ नहीं जाएंगे।
हमारे पास तो दो ही राक्षस है, छोटा बड़ा के सवाल नहीं है। ये पिछले दस सालों से हमें खत्म किया गया, वो क्या छोटे राक्षस होते हैं? और बड़ा राक्षस को तुमने Bengal में लाए, तुम्हारे कहने पे वो आए Bengal में, तो हम कहां जाए? आप कहते हैं कि सीपीएम पार्टी के साथ हमारा पहला दुश्मनी था, जरूर था, जरूर था, हम इसको नहीं नकार सकते, लेकिन वो हमारा फ्रेनेमी बन गए हैं। आपने जो कह रहे हैं कि कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ था, जरूर हुआ था, जरूर हुआ था, तो वो भी हमारा फ्रेनेमी बन गए, हम भी वहां कर लिए हैं। आपकी जो आप जो आप जो बता रहे हैं वो मैंने पहले कर चुके हैं। हम लोग वामपंथी दलों के साथ हमारा दोस्ती का मतलब यह फ्रेनेमी हो गए, एनिमी था अभी फ्रेंड हो गए, इसका मतलब फ्रेनेमी बन गए। तो मेरे ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, मार खाने के बाद हम कहूंगा कि आप मारते हो ठीक है, हमें गर्दन भी ले लो, लेकिन आपको मैं मदद करना चाहते हैं।
अधीर जी,
अगर इस तरह की राजनीति करने के लिए किसी ने मेरे को सलाह देंगे तो मैं इनको साथ कैसे जुड़ेंगे?
अधीर जी,
तो हमारे लिए दोनों के खिलाफ हमें लड़ना है।
अच्छा ठीक है अधीर जी,
अभी अभी इसी हालत में माल इसी हालत में हमारे यही हमारे यही हमारे सिद्धांत है कि दोनों के खिलाफ हम लड़के हमारे पार्टी जो पहले धर्म निरपेक्ष जमीन की हकदार थे, धर्म निरपेक्ष जमीन की जो हकदार Congress हुआ करते थे, वो धर्म निरपेक्ष जमीन को हमारी पास वापस लाने की पुरजोर प्रयास हमें करना चाहिए। यही हमारा आज की तारीख में यही हमारा फैसला है।
अधीर जी अभी भी तीन महीना समय है, अप्रैल मई महीना में चुनाव होने वाले हैं, विधानसभा चुनाव है। उसके पहले हम शुरू हो गया, हम देखा खरीदना बेचना, सिर्फ BJP का आज तो पैसा का कम नहीं है, रुपया का कम नहीं है। साथ साथ हम देख रहे हैं एक तरह से जो सांप्रदायिक शक्ति के बाद आपने किया, सोशल मीडिया में, व्हाट्सएप में आपका घृणा भरा सूचना वितरण हो रहा है। अमित मालविया जी के बारे में आप जानते हैं मेरे से अच्छा, तो क्या होने वाले हैं आने तीन महीनों में? जिस तरह से एक तरह से हम जानते हैं पश्चिम Bengal का पूरा जनसंख्या का सत्ताईस फीसदी के आसपास मुसलमान है, मगर जिस तरह से एक तरह से सांप्रदायिक शक्ति जो आप भारतीय जनता पार्टी को, वो देखते हैं कि सारे हिंदू, अगर हिंदू लोग पश्चिम बंगाल का एक साथ हो जाएगा तो उनको फायदा मिलेगा और यही रास्ता में वो आगे बढ़ रहे हैं।
आने तीन देखिए, जरूर वो आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन बंगाल में सारे लोग हिंदू लोग एक साथ हो जाएगा ये ये अगर कोई सोचे तो मुझे लगता है ये ये इनकी सोच अधूरी रह जाएगा, क्योंकि ये बंगाल है, नंबर वन। नंबर टू, आप जिसके जिस ढंग से BJP पार्टी अभी खरीद फरोख्त कर रहे हैं, तोड़फोड़ कर रहे हैं सत्तारूढ़ पार्टी को, ये तोड़फोड़ हमारे खिलाफ भी हुआ था। ये Mamta Banerjee खुद हमारे चुने हुए नुमाइंदे को डरा के, धमका के, बहका के, लुभाते हुए हमारे पार्टी को तोड़ा। तो उसी उसी रास्ता अपनाते हुए BJP पार्टी भी उनकी पार्टी को अभी तोड़ने लगे। और BJP पार्टी की तो राजनीति एक ही है सर हिंदुस्तान में। वो राजनीति क्या? ध्रुवीकरण की राजनीति, सांप्रदायिक की राजनीति। सारे हिंदुस्तान में जो किया वो बंगाल में कर रहे हैं और आगे और और जोर से करेंगे। लेकिन हमें बंगाल की धर्मनिरपेक्ष जमीन को रक्षा करना हमारी भी धर्म होते हैं।
हम वही जगह में वापस आ रहे हैं। आप रक्षा कीजिए, मगर विधानसभा चुनाव में वोट बांट जाएगा, तीन भाग हो जाएगा। TMC को कुछ मिलेगा, वाम और Congress पार्टी को कुछ मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी, और इस तरह से सबसे ज़्यादा फायदा होगा भारतीय जनता पार्टी। और इस तरह से हमें लग रहा है और बहुत लोगों को लग रहा है, लोग आश्चर्य नहीं होंगे कि सरकार गठन करेंगे भारतीय जनता पार्टी।
देखिए, आश्चर्य कौन होता ही है, कोई आश्चर्य नहीं होता, ये अलग बात है। हमारा हम तो राजनीति करते हैं ना, हमारा राजनीति का तो एक एक हमारा लक्ष्य रहना चाहिए। हमारा क्या लक्ष्य रहेगी? हमारे पार्टी को बचाना हमारा लक्ष्य रहेगी। धर्मनिरपेक्ष जमीन की हकदार थे हम, उसको बचाना हमारा लक्ष्य रहेगी। और सत्तारूढ़ पार्टी जो आज है वो जो हमारे खिलाफ जो दहशतगर्द की है उनसे बचाने के लिए हमें पुरजोर कोशिश करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ सांप्रदायिक ताकत को बंगाल में बंगाल में वो प्रवेश ना कर सके, सांप्रदायिक ताकतों को बंगाल में हराने के लिए हमें कोशिश करना पड़ेगा।
ठीक है, आप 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 आदर्श रखिए, आपका विचारधारा वही रखिए, मगर साथ साथ वास्तव में जो हो रहा है ये आपको मानना पड़ेगा।
बस ये यही हमारा मुद्दा है।
जैसे लोकसभा में बावन सांसद लेके Congress सबसे भारतवर्ष का, स्वाधीन भारतवर्ष के इतिहास में सबसे कमजोर हो गए, ये भी आपको मानना पड़ेगा कि पश्चिम बंगाल में Congress और वाम दोनों इतना कमजोर आज हो गए।
तो आप तो ठीक है, तो हमें सारे हमारा नीति आदर्श और हमारे सारे सोच को गंगा की पानी में विसर्जन देके हम चले जाएं और क्या।
हमें हम तो जगह पे बैठ कर लड़ना पड़ेगा। आज आज कमजोर हो इसका मतलब ये नहीं कि जिंदगी भर हम कमजोर रहेंगे, नहीं।
ठीक है।
लेकिन अगर हम ये सोच छोड़ देंगे, हमारा नीति छोड़ देंगे, हमारा आदर्श छोड़ देंगे, तो हमारा कुछ नहीं बचेगा।
मेरा आखिरी सवाल, आप थोड़ा भविष्यवाणी करने के लिए, क्या होने वाले हैं इस विधानसभा चुनाव में Bengal में?
एकदम। Bengal में Bengal में पहले देखिए, मीडिया वालों ने Bengal में पहले ये चुनाव बाइनरी कर दिया था, बायलैटरल बना दिया था, एक तरफ TMC एक तरफ BJP, ये मीडिया वालों ने।
हाँ
लेकिन धीरे धीरे समय बीतने के साथ साथ Bengal में अभी Congress पार्टी और लेफ्ट पार्टी की जो गठबंधन, धीरे धीरे Bengal के लोग ये थर्ड जो फोर्स है, इसके अलावा TMC BJP के अलावा और जो गठबंधन की ताकत है, इनको भी धीरे धीरे सोचने लगे हैं।
ठीक है जी, धन
तो मतलब हम चाहते हैं कि ये चुनाव ट्रायंगुलर हो, बायंगुलर नहीं ट्रायंगुलर हो।
आज समय समय बताएंगे क्या होगा आने वाले कुछ महीनों में।
आप देखते रहिए।
धन्यवाद, धन्यवाद अधीर जी, आपने आपका कीमती समय न्यूज़क्लिक का दर्शक को दिया और समय बताएंगे आपके पास हम वापस आ जाएंगे।
हाँ अच्छा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार, धन्यवाद। आप लोग देखते रहिए न्यूज़क्लिक।